हेलो दोस्तों, आप सभी का MANNUACADEMY में स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के बीच COORDINATE GEOMETRY का लेक्चर नंबर नाइन्थ लेके आया हूं, जिसमें कि हमें डिस्कस करना है जो टॉपिक है SECTIONFORMULA। तो आइए बिना कोई समय वेस्ट किए हम चलते हैं अपने टॉपिक की ओर और हम देखते हैं SECTIONFORMULA क्या होता है और कैसे इसको ड्राइव करते हैं और क्वेश्चन में इसको कैसे अप्लाई करते हैं। So let's move on topic. तो हाँ जी दोस्तों, अब हम अपने टॉपिक पे आ चुके हैं जिसमें कि हमें डिस्कस करना है SECTIONFORMULA। तो आइए हम देखते हैं SECTIONFORMULA क्या होता है और इसका कहाँ कहाँ यूज होता है। तो मान लीजिए आपके पास क्या है, एक लाइन सेगमेंट है जिसका कोऑर्डिनेट क्या है, कोऑर्डिनेट जो फर्स्ट कोऑर्डिनेट है वो है x one comma y one, ठीक है, और दूसरा जो कोऑर्डिनेट है वो है x two comma y two. यहाँ पे दो कोऑर्डिनेट हो गए और यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक पॉइंट P क्या कर रहा है, इसको m रेशियो n में डिवाइड कर रहा है, m रेशियो n में क्या कर रहा है, इस लाइन को डिवाइड कर रहा है। तो हमें बताना है कि इस P का कोऑर्डिनेट क्या होगा, यानी कि ये जो P का कोऑर्डिनेट xy है इसका वैल्यू क्या होगा। तो हम यहाँ पे बहुत ही आसानी से SECTIONFORMULA को यूज करके इस P पॉइंट को बड़े ही आसानी से निकाल सकते हैं। अभी हमें P पॉइंट निकालना है तो हमें सीधे ये FORMULA पता होना चाहिए, P x comma y equals to m into x two plus n into x one upon m plus n comma, अब ये हमारे पास x कोऑर्डिनेट हो गया, m into x two plus n into x one upon m plus n, और हमारे पास जो y कोऑर्डिनेट होगा वो हो जाएगा same m into y two plus n into y one upon m plus n. बहुत ही आसानी से आप क्या कर सकते हैं, ये p कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं इस FORMULA को इस्तेमाल करके। तो यही है हमारे पास SECTIONFORMULA। इसी को हम इस्तेमाल करके कोई भी अगर लाइन सेगमेंट है और उसे एक p पॉइंट क्या कर रहा है, m रेशियो n में डिवाइड कर रहा है, तो उस p पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, ये FORMULA यूज करते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि आखिर ये FORMULA आया कहाँ से और कैसे ड्राइव हुआ। तो हाँ जी दोस्तों, जो SECTIONFORMULA का प्रूफ है कुछ हमारे पास इस प्रकार है। मान लीजिए आपके पास क्या है, ए बी एक लाइन सेगमेंट है और P इसको क्या कर रहा है, इसको दो रेशियो में डिवाइड कर रहा है, m रेशियो n में। तो हमें इस ये P कोऑर्डिनेट को निकालना है। तो इस कोऑर्डिनेट को निकालने के लिए हमें सबसे पहला काम जो करना पड़ेगा, कुछ यहाँ पे जो A है यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा एक्स एक्सिस पे, और दूसरा यहाँ P से एक परपेंडिकुलर लाइन यहाँ से ड्रॉ कर लीजिए आप।
और तीसरा यहाँ बी पॉइंट से आप क्या कर लीजिए, परपेंडिकुलर लाइन को बहुत ही आसानी से क्या कीजिए, ड्रॉ कर लीजिए। ठीक है, आई होप आपको ये दिख रहा है। अब हम देखते हैं अगला क्या करना है। अपना अगले स्टेप में इसको ज्वाइन कर देना है, ये ए और दिस पॉइंट को ज्वाइन कर देना है, और जो दूसरा आएगा इस पॉइंट को यहाँ ज्वाइन कर देना है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है, दो ऊपर ट्रायंगल बन जा रहा है। अब दो ट्रायंगल को यूज करके हम यहाँ पे कोशिश करेंगे इसको प्रूफ करने का। दिस पॉइंट इज, मान लीजिए एम, और ये हमारा पॉइंट है वो है एन। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इन्हीं पॉइंट को यूज करके हम क्या करेंगे, ये दो ट्रायंगल को यूज करके हम इसको, इस पॉइंट को निकालेंगे। अब ये पॉइंट इन ट्रायंगल को यूज करके कैसे निकलेगा, फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसे क्या करना पड़ेगा, इसको सिमिलर करना पड़ेगा। तो सिमिलर करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है। हम क्या करते हैं, पहले इस चीज की, जैसे ये है हमारे पास, इस ट्रायंगल में ये तीनों साइड्स यूज होंगे, ये यूज होगा, ये, ये और ये, और दूसरा ये। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, जो पहले सबसे पहले यहाँ से एम निकाल लेंगे, एम की वैल्यू होगा वो कुछ क्या होगा वो निकाल लेते हैं। दूसरा में हमारे पास है एम की वैल्यू अगर हम निकालना चाहें तो वो हो जाएगा, मान लीजिए देखिए यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये एक्स वन है, और ये जो डिस्टेंस है पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक का वो कितना है, एक्स है। तो हमारे पास ये जो बीच वाला जो डिस्टेंस होगा वो कितना हो जाएगा, एक्स माइनस टोटल में से इसको अगर हम माइनस कर लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इस पूरे का डिस्टेंस आ जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा हमारे पास एक्स माइनस एक्स वन, ये हमारे पास इसका वैल्यू आ गया। और दूसरा में अगर हम इस वाले की लेंथ निकालना चाहते हैं, ये जहां से पी से लेके एम तक निकालना चाहते हैं, तो ये देखिए ये हमारे पास क्या है, वाई वन है, और ये पूरा जो डिस्टेंस है ये यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये कितना है हमारे पास वाई है। तो ये डिस्टेंस अगर हम निकालना चाहते हैं ये पी से लेके एम, तो ये हो जाएगा वाई माइनस वाई वन। इससे बहुत ही आसानी से क्या आ जाएगा आपके पास पी एम आ जाएगा। अब मैं यहाँ का पी एम को लिख देता हूँ, पी एम जो है वो हमारे पास कुछ इतना है, वाई माइनस वाई वन, ठीक है, वाई माइनस वाई वन। और जो हमारे पास ए एम आया था वो आया था हमारे पास एक्स माइनस एक्स वन, ठीक है। अब हम दूसरा यहाँ से डिस्टेंस निकाल लेते हैं, पी एन निकाल लेते हैं, यानी कि ये डिस्टेंस हमें निकालना है। पी एन निकालने के लिए देखिए ये पूरा कितना है हमारे पास एक्स है, यहाँ से लेके इस वाई एक्सिस से लेके उस पॉइंट तक। अब जो दूसरा जो ये है, ये जो हमारे पास ये जो एन है, एन जो यहाँ पे लाई कर रहा है, ये पूरा जो डिस्टेंस है वो कितना है, एक्स टू है। अब देख रहे हैं ना ये एक्स कोऑर्डिनेट है, एक्स टू कोऑर्डिनेट है, तो ये क्या हो जाएगा पूरा यहाँ से यहाँ तक का ये डिस्टेंस हो जाएगा। अब हमें चाहिए क्या, ये डिस्टेंस चाहिए ये, तो हम क्या करेंगे इस पूरे में से इस वाले को माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये डिस्टेंस आ जाएगा। यानी कि हम क्या करेंगे y, अ, एक्स टू माइनस एक्स कर लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये पी एन का डिस्टेंस आ जाएगा। यानी कि जो पी एन होगा हमारे पास कुछ इतना होगा, जो हमारे पास पी एन होगा वो हो जाएगा, अ, y x two minus x हो जाएगा, जो हमारे पास पी एन है। अब हमें निकालना है इस डिस्टेंस को, बी एन को, ये बी एन कितना होगा। तो आप देख रहे हैं ये पूरा जो डिस्टेंस है कितना है, ये एक्स एक्सिस से लेके पूरे बी तक का जो है ये वाई टू है पूरा डिस्टेंस। और देखिए यहाँ से ये जो डिस्टेंस है ये, ये कितना है, ये वाई, वाई है। तो सिंपल हम क्या करेंगे, इस पूरे में से वाई टू में से अगर क्या करते हैं वाई को माइनस कर लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, बी एन बहुत ही आसानी से आ जाएगा। यानी हमारे पास जो बी एन आया, बी एन वो आया हमारे पास वाई टू माइनस वाई। बहुत ही सिंपली, सिंपली वे में इसको निकाल सकते हैं। और जो हमारे पास ए पी है वो कितना है, जो ए पी है वो है हमारे पास A P equals to M है, और पी बी है जो, जो पी बी है वो है हमारे पास एन। ठीक है, तो बहुत ही आसानी से आप क्या करते हैं, ये दे रखा है पी ए पी हमारे पास एम और पी एन कितना दे रखा है बी। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों ट्रायंगल को यूज करके सिमिलर कर लेंगे, जिससे कि एक हमें रिलेशन आ जाएगा इनके साइड्स के रेशियो में, वहां से फिर इसको हम प्रूफ करेंगे। तो हम देखते हैं इन ट्रायंगल ए एम पी, हमारे पास जो फर्स्ट ट्रायंगल है ए एम पी में देख लेते हैं एंड ट्रायंगल पी एन बी में देख लेते हैं। ये दोनों ट्रायंगल को हम क्या करते हैं, सिमिलर करके देख लेते हैं, जिससे क्या आ जाएगा, इनके साइड्स के रेशियो में प्रोपोर्शन, प्रोपोर्शनल आ जाएगा। यानी हम देख रहे हैं कि दो ट्रायंगल में क्या है, यहाँ पे 90 डिग्री है, ये एंगल 90 डिग्री है, यानी कि इस ट्राय-, इस वाले दोनों ट्रायंगल में एंगल एम क्या है, एंगल एम इक्वल्स टू है एंगल एन, यानी कि ये ईच कितना है 90 डिग्री है। और यहाँ पे देखिए ये वाला एंगल और ये एंगल क्या हो जाएगा, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हो जाएगा। सपोज कर लीजिए ये दोनों क्या है, आपस में पैरेलल लाइन है, ये तो दोनों, अगर ये पैरेलल लाइन है तो हम क्या कर सकते हैं कि ये क्या होगा, ऐसे एज ए ट्रांसवर्सल एक्ट करेगा। जब ये ट्रांसवर्सल एक्ट करेगा तो ये वाला एंगल और ये एंगल कितना हो जाएगा, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हो जाएगा। अगर हम देखें तो यहाँ से angle A equals to angle P हो जाएगा, यानी कि हमारे पास हो जाएगा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हो जाएगा ये। और देखिए यहाँ पे देखिए दो एंगल इक्वल हो गया, तो ये क्या कर सकते हैं हम, ट्रायंगल, सो ट्रायंगल, इसलिए triangle A P A M P similar to triangle P N B. अब यहां से बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया। और जब ये सिमिलर हो गया तो हम क्या कर सकते हैं कि इनका जो साइड्स का रेशियो होगा वो क्या हो जाएगा, प्रोपोर्शनल हो जाएगा बाई सीपीएसटी से। यानी क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए ए एम अपॉन क्या हो जाएगा, A M upon P N हो जाएगा। ये देखिए पहले ये दो लेंगे तो ये इनके रेशियो में आ जाएगा, फिर इन दोनों को लेंगे इक्वल्स टू में P M P upon N B आ जाएगा, यहाँ से एन अपॉन बी आ जाएगा। और देखिए जो तीसरा लेंगे ये ए से लेके पी ले लेंगे और पी से लेके बी ले लेंगे यहाँ से, तो ये आ जाएगा ए पी अपॉन पी बी, यहाँ से बहुत ही आसानी से आ जाएगा। अब देखिए ये बाई सी पी एस टी से आ गया हमारे पास, बाई।
CPST से, यानी corresponding part of similar triangle से ये रेशियो आ गया। अब ये रेशियो आया, इन्हीं को यूज करके हम क्या करेंगे, यहाँ से P की कोऑर्डिनेट निकालेंगे, यानी कि हमें निकालना क्या है, x और y की वैल्यू निकालना है। तो अब आपको पता है कि AM कितना है, अब AM की वैल्यू यहाँ पे डाल दीजिए। AM हमारे पास जो है वो है कुछ इस प्रकार, x माइनस एक्स वन है जो पहला AM है, और अपॉन में कर लीजिए पी एन, पी एन हमारे पास कितना दे रखा है, ये दे रखा है x two minus x, x two minus x दे रखा है इक्वल्स टू, अब यहाँ देखिए जो दूसरा है M P upon N B, अब एम पी कितना है या पी एम ये है हमारे पास y minus y minus y one, और अपॉन में देख लीजिए कितना है हमारे पास, एन बी कितना है, एन बी इधर देख लीजिए हमारे पास वह वाई टू माइनस वाई, यानी वाई टू माइनस वाई है। और हमें पता है कि ए पी और पी बी हमें दे रखा है, ये ए पी एम है और पी बी कितना है हमारे पास एन है, यानी ये कितना हो जाएगा एम अपॉन एन। बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, ये तीनों रेशियो आपस में इक्वल हो गया। तो पहली बार हम क्या करेंगे, इस वाले को लास्ट वाले से इक्वेट कर देंगे और इसको एक बार इससे इक्वेट कर देंगे, यानी हम लिख सकते हैं x minus x one upon x two minus x equals to m upon n. और दूसरा जो हम लिख सकते हैं वो है हमारे पास, जो दूसरा है वो हम लिख सकते हैं y, y minus y one upon y minus y one upon वो हो जाएगा हमारे पास और y two minus y one और वाई टू माइनस वाई, यानी इसको इससे हम इक्वेट कर देंगे, इक्वल्स टू कितना हो जाएगा एम अपॉन एन। और यहां से हम क्या करेंगे, एक्स वाई की कोशिश करेंगे कि वैल्यू निकाले। अब देखिए इसको हम क्या कर सकते हैं, बाई क्रॉस कर सकते हैं, तो हम बाई क्रॉस कर देते हैं और दोनों को इक्वेट कर लेते हैं। तो जो पहला यहाँ पे इक्वेट करेंगे वो आ जाएगा, देखिए ये एन, ये एन इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा जाके, तो ये हो जाएगा n into x minus x one equals to m into x two minus x, ये हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको एम और एन से अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो जो हमारे पास यहाँ आएगा, देखिए ये मल्टीप्लाई कर n into x minus n into x one equals to हो जाएगा m into x two minus m into x. अब देखिए ये एक्स वाला पार्ट है और ये एक्स वाला पार्ट है, इसको एक तरफ कर लेते हैं, एक तरफ लेके आ जाते हैं, जिसमें कि हमारे पास ये हो जाएगा एन एक्स प्लस, ये देखिए इधर माइनस करेगा इधर आएगा प्लस करेगा, m x equals to हो जाएगा जो हमारे पास m into x two plus n into x one, ये हमारे पास आ गया। और हम यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ क्या हो रहा है, ये x x कॉमन हो रहा है, तो हम x को क्या कर रहे हैं, कॉमन कर ले रहे हैं, अंदर क्या बच जाएगा, m प्लस एन बच जाएगा यहाँ पे। सो हम लिख सकते हैं यहाँ पे m into x two plus n into x one, यहाँ पे हम x कॉमन कर लेंगे तो x कॉमन कर लेंगे तो यहाँ बच जाएगा m plus n equals to m two into x, m into x two plus n into x, x one, n into x one है ये। और यहाँ पे हम जब x की वैल्यू निकालेंगे x कोऑर्डिनेट, तो वो आ जाएगा हमारे पास m into x two plus n into x one upon m plus n। यहाँ से x की कोऑर्डिनेट आ गया, बहुत ही आसानी से हमने तो इक्वेट कर दिया। तो अब जो हमारे पास दूसरा है वहां पर भी ये सेम फंडे अपनाएंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको ले आएंगे, इसको इधर ले आएंगे और दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन कर दें, जो कि हमने फोर्थ क्लास से ही सीखा है क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन। सो देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, n into y minus y one equals to ये हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा m into y two minus y, simple सा वाई टू माइनस वाई हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा n into y minus n into y one equals to हो जाएगा m into y minus m into y, m into y two हो जाएगा ये हमारे पास, और ये यहाँ चूंकि ये वाई टू है सो हम बहुत ही आसानी से क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। ये देखिए मल्टीप्लाई हो गया। अब हम क्या करेंगे, y वाला पार्ट को एक तरफ रख लेंगे और ये वाई वन को उधर शिफ्ट कर लेंगे, इसको इधर लेके चले आते हैं और इस बेचारे को इधर लेके आते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा n y plus m y equals to जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा हमारे पास m y two plus n y one. ये देखिए ये इधर चला जाएगा, एन वाई वन इधर माइनस करेगा उधर प्लस करेगा, और ये इधर माइनस करे इधर आके क्या करेगा, प्लस करेगा राइट साइड लेफ्ट साइड में। सो हम यहाँ पे देखिए ये कॉमन हो रहा है यहाँ पे y, तो हम y कॉमन कर लेंगे। y जब कॉमन करेंगे तो हमारे पास बच जाएगा m plus n equals to जो आएगा वो हमारे पास हो जाएगा m into y two plus n into y one. अब यहाँ देखिए जब हमें y की वैल्यू निकालना है तो ये देखिए इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, ये कॉमन हो रहा है तो मल्टीप्लाई कर रहा है, तो उधर जाके क्या करेगा, डिवाइड करेगा, यानी कि हमारे पास जो वैल्यू आएगा m into y two plus n into y one upon कितना हो जाएगा m प्लस एन। बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, ये दोनों कोऑर्डिनेट को हम निकाल सकते हैं। आई होप आपने देखा होगा जो SECTIONFORMULA है उसमें यही था, पी ऑफ जो पी का कोऑर्डिनेट था एक्स कॉमा वाई का जो कोऑर्डिनेट था कुछ ऐसा ही था, एक्स का कोऑर्डिनेट ये था m into x two plus n into x one upon m plus n, और जो दूसरा था m into x y two plus n into y one upon m plus n. So इस वाले तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इसको ड्राइव कर सकते हैं और ड्राइव करके बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। जब भी कोई आपके पास कोई लाइन सेगमेंट दिया हो और लाइन सेगमेंट का कोई पॉइंट अगर उसको डिवाइड कर रहा है किसी रेशियो में, तो आप क्या कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से ये P का कोऑर्डिनेट यूज करके x कॉमा वाई को यूज कीजिए, यानी कि जो कोऑर्डिनेट है वो होता है m into x two plus n into x one upon m plus n comma m into y two plus n into y one upon m plus n. ये FORMULA को यूज करके आप बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, मान लीजिए एक लाइन सेगमेंट है और एक इसका ए और बी पॉइंट दे रखा है और पी किसी पॉइंट पे क्या कर रहा है, एम रेशियो एन में इसको डिवाइड कर रहा है ये पी। तो इस पी का कोऑर्डिनेट निकालने के लिए इस FORMULA को यूज कीजिए और बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, SECTIONFORMULA को इस्तेमाल करके इस पी का कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं। और एक केस और है, इसमें एक केस आता है मिड पॉइंट, जो आता है हमारे पास मिड पॉइंट आता है। मिड पॉइंट में क्या होता है, यहाँ पे छोटा सा समझने का चीज है। मिड पॉइंट, मिड पॉइंट में बहुत ही सिंपल होता है। यहाँ पे क्या होता है, एम और एन आपस में इक्वल हो जाता है, यानी कि ये डिस्टेंस ये दोनों आपस में ये एम बन जाता है, मतलब दोनों इक्वल हो जाता है मिड पॉइंट में। तो मिड पॉइंट के लिए सिंपल सा और साधारण सा FORMULA है जो है, पी का अगर कोऑर्डिनेट निकालना है जब वो मिड पॉइंट बन जाएगा तो उसके लिए है आपने बहुत ही आसानी से क्या करना है, x one plus x two upon two comma y one plus y two upon two. बस ये एवरेज ले लीजिए, दोनों का आ जाएगा आराम से, बहुत ही इजीली, इजी वे में आप निकाल सकते हैं मिड पॉइंट। क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए एम ये और एन क्या हो जा रहा है, इक्वल हो जा रहा है, तो यहाँ से देखिए यहाँ से एम कॉमन हो जाएगा और नीचे भी है तो वो कट जाएगा एम एम, और बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं आप इसको निकाल सकते हैं। एक बार इसको ड्राइव करके मैं दिखा देता हूँ, जब एम और एन आपस में इक्वल हो जाएगा तो यहाँ पे देखिए यहाँ से ऊपर से एम कॉमन हो जाएगा, यानी क्या बच जाएगा x one plus x two upon two m, यानी एम प्लस एम कितना हो जाएगा, टू एम हो, टू एन हो जाएगा, एन डाल दीजिए तो यहाँ पे टू एन, अब एन से एन कट जाएगा, यहाँ से फिर आपके पास ये कोऑर्डिनेट आ जाएगा, यानी x one plus x two upon two. Same वैसे वाई का भी हो जाएगा। सो आप बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, मिड पॉइंट ये हो गया और आपके पास SECTIONFORMULA ये हो गया। और एक चीज और है, अगर आपसे इस कई बार क्वेश्चन में अगर आपसे रेशियो पूछता है कि आपके पास क्या है कि आपके क्वेश्चन दिया होगा, आपको कह रहा होगा कि ये आपके पास पी पॉइंट है जो एक्स कॉमा वाई है, ये गिवन होगा, आपके पास इन दोनों कोऑर्डिनेट का भी, दोनों पॉइंट का कोऑर्डिनेट गिवन होगा, तो ये पूछेगा कि कौन से रेशियो में पी डिवाइड कर रहे है इस लाइन सेगमेंट को, तो उस, उस जगह पे आपने क्या करना है, पहले लेट कर लेना है, let, let P divide, let P Divide the line segment, line segment K ratio one, K ratio one let करके आपने क्या करना है, बहुत ही आसानी से यहाँ m और n के जगह पे क्या डाल देना है, m equals to m upon n को क्या ले लेना है, k अपॉन वन, वन लेके आप कर लीजिए, वहां से आप बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, आप कई सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। इसी के साथ मैं अपने लेक्चर को समाप्त करता हूं। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर आपको कहीं भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट को जरूर रिप्लाई करेंगे। सो, अब मिलते हैं कुछ क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि होगा एक्सरसाइज 7.2 के क्वेश्चंस, उसमें हम डिस्कस करेंगे। सो, तब तक के लिए आपसे हम विदा चाहते हैं। Thank you for watching my video.